नमस्कार, मैं हूं मुर्तज़ा खान और आप देख रहे हैं murtaza stories. लोकसभा चुनाव 2019 बहुत ही ज़्यादा करीब है। ऐसे में सभी राजनीतिक पार्टियां लोकसभा चुनाव 2019 की तैयारी में जुट गई हैं। जहां लोकसभा चुनाव 2019 करीब है, नेताओं का दल बदल का खेल भी शुरू हो गया है। बताया जा रहा है कि 12 मार्च को gujarat के पाटीदार आंदोलन के नेता हार्दिक पटेल कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। वहीं मैं आपको बता दूं, gujarat में अहमदाबाद में 12 मार्च को कांग्रेस की वर्किंग कमेटी है, जिसमें Rahul gandhi के साथ साथ sonia gandhi और Piyanka gandhi भी उस कमेटी में शामिल हो सकती हैं। बताया जा रहा है कि Rahul gandhi, sonia gandhi और Piyanka gandhi की मौजूदगी में ही 12 मार्च को हार्दिक पटेल, जो gujarat के पाटीदार आंदोलन के नेता हैं, वो कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। कांग्रेस में शामिल होकर लोकसभा चुनाव 2019 gujarat की जामनगर सीट से लड़ सकते हैं। वहीं मैं आपको बता दूं, BJP ने 2014 की जामनगर सीट जीती थी, वहां से पूनम बेन मैडम जीती थी लोकसभा चुनाव 2014 जामनगर से। जहां पर 2017 में gujarat के जो विधानसभा हुए थे, जिसमें Rahul gandhi के साथ साथ कई बार हार्दिक पटेल को स्टेज पर देखा गया था। तो बताया जा रहा था कि लोकसभा चुनाव 2019 कांग्रेस में शामिल होकर हार्दिक पटेल gujarat की कई सी, कोई सी सीट पर लड़ सकते हैं। तो अब बताया जा रहा है कि 12 मार्च को कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं Rahul gandhi की मौजूदगी में और जामनगर सीट से लोकसभा चुनाव 2019 लड़ सकते हैं हार्दिक पटेल। और 12 मार्च को शामिल होकर एक जनसभा को संबोधित भी कर सकते हैं हार्दिक पटेल। चलिए आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए आप क्या सोचते हैं कि हार्दिक पटेल कांग्रेस में शामिल हो रहे हो रहे हैं, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अगर आप मैं ये वीडियो मेरी फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को जरूर लाइक करिएगा। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और घंटी का भी निशान दबा देना, ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊं तो आपको पता चल जाए। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।